Hey guys, you most welcome to your own YouTube channel Nikhil classes. मैं आपका निखिल सर। तो जैसा आपको पता है कि हम लोग Human Disease पढ़ रहे थे, जिसमें हमने पहला डिजीज़ जो था आपका Fungal Disease यानी कवक से होने वाले रोग, उसके बारे में पूरा ट्रिक के साथ बता दिया था। दूसरा जो डिजीज़ होता है वो था Protozoan Disease. एक ही वीडियो लेक्चर के अंदर हमने वो दोनों ही कंप्लीट कर लिया था, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से मिल जाएगा। अदरवाइज आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहाँ Science by Nikhil Sir है, वहाँ जाकर के आपको वीडियो मिल जाएगा। आज इस वीडियो लेक्चर के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिजीज़ के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, जो कि आपका है Bacterial Disease. और Bacterial Disease का मतलब होता है जीवाणु से होने वाले रोग। ये आपके लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें हम क्या देखेंगे कि कोई रोग जो होता है उसका अफेक्टेड ऑर्गन क्या होता है, प्रभावित अंग क्या होता है, सिम्टम यानी कि लक्षण क्या होते हैं। तीसरा हम देखेंगे किस बैक्टीरिया यानी जीवाणु के कारण वो रोग होता है। फिर हम देखेंगे उसका वैक्सीन क्या होता है। कुछ कुछ डिजीज़ में ये जानना ज़रूरी है कि उनके लिए कौन सा ट्रीटमेंट किया जाता है, फिर होता है उसके लिए कौन सा जांच कराया जाता है यानी कौन सा टेस्ट कराया जाता है। फिर हम लोग ये चीज़ देखेंगे कि किसकी वजह से सारी समस्याएं हो रही हैं। तो ये वीडियो लेक्चर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको स्किप ना करें, पूरा ज़रूर देखें, ठीक है। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Bacterial Disease यानी जीवाणु से होने वाले रोग। और आपको पता है कि मैं ट्रिक बताता हूँ, पहले मैं क्या ट्रिक बताया था मैंने, जो Fungal Disease था वो आपका था दादा खो गए यानी दमा, दाद। उसके बाद फिर आपका था खाज, गंजापन, एथलीट फुट, ये फंगस से होने वाले रोग हैं यानी कवक से होने वाले रोग हैं। फिर हमने पढ़ा था Protozoan Disease यानी कि एम पी में काला सोना पाया, तो एम से मलेरिया, पी से पेचिस है ना, जिसे गार्डियसिस भी बोलते हैं। फिर क्या था, काला से कालाजार, अंग्रेजी में भी कालाजार बोलते हैं, सोना यानी कि सोने की बीमारी, पाया से होता है पायरिया, है ना। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताया था। अब पहला था दादा खो गए, उन्हें ढूंढने के लिए आप एम पी में गए तो एम पी में आपको काला सोना मिल गया। अब आप थे जिनका नाम, आपका नाम टीका है और आपके मित्र थे उनका नाम क्या था, डी था, है ना। तो उसने क्या किया, आपको निपटा दिया, यानी कि डी ने आपको यानी टीका को क्या कर दिया, निपटा दिया। तो अब इसका फुल फॉर्म देख लेते हैं क्या होता है। तो अगर हम बात करें डी का, यानी पहले अगर डिजीज़ की हम बात करें तो ये आपका होता है डिप्थीरिया। ये कौन सी बीमारी होती है, इसे हम बोलते हैं डिप्थीरिया, है ना। टी से होता है आपका टिटनस। टी से क्या होता है, टी टी से आपका होता है टिटनस, यानी सबको होता है लगभग। का से आपका होता है काली खांसी। का से क्या होता है, का से होता है काली खांसी, या इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम लोग पर्ट्यूसिस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पर्ट्यूसिस भी बोलते हैं। या आपने सुना होगा कि किसी को बहुत ज़्यादा खांसी आता है तो ऐसा लगता है कुत्ता भौंक रहा है ना, तो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं कुकुर खांसी भी बोलते हैं ना, उसे हुपिंग कफ भी बोला जाता है। यानी कि जो पेशेंट होता है वो जब खांसता है तो ऐसा लगता है कि कुत्ता भौंक रहा है ना, तो काली खांसी है। क्यों होता है, किस वजह से होता है, वैक्सीन कौन सा लगता है, ये सब बताएंगे। फिर आपका को कहा जाता है ना, जैसे कीड़े पड़ेंगे भाई साहब, बहुत खतरनाक बीमारी होती है ना, इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं कोढ़। कोढ़ या इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं कुष्ठ रोग। इसी को हम क्या बोलते हैं, कुष्ठ रोग बोलते हैं, या अंग्रेजी में इसी को कहा जाता है लेप्रोसी।
इंग्लिश में इसको क्या कहा जाता है? लेप्रोसी कहा जाता है। फिर बात आती है नी की, तो नी से क्या होता है? नी से आपका होता है निमोनिया। नी से आपका क्या होता है? नी से आपका होता है निमोनिया। स्पेलिंग इसका ध्यान दीजिएगा, पी से स्टार्ट होता है। किससे स्टार्ट होता है? पी से स्टार्ट होता है। फिर जो आधा प है, आधा प, इसे हम क्या बोलते हैं? आधा प होता है आपका प्लेग। क्या होता है? प्लेग, यानी कि इसे अंग्रेजी में भी क्या कहते हैं? प्लेग ही कहते हैं, है ना। और हम प्लेग को क्या कहते हैं, जब हम आगे बढ़ेंगे तो इसके बारे में बताएंगे कि इसे बोलते हैं ब्लैक डेथ डिजीज, यानी काली मृत्यु का रोग। ये कब हुआ था? तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम हो गया था, यानी कि वियतनाम के बहुत सारे सैनिक थे जो कि प्लेग की वजह से मर गए थे। कैसे होता है, क्यों होता है, ये सारी चीज़ें बताएंगे। फिर टास अगर हम बात करें तो इससे होता है टाइफाइड। क्या होता है? टाइफॉइड होता है, या इसी को हिंदी में कहते हैं मोती झारा। इसी को हिंदी में क्या बोलते हैं? इसी को हिंदी में बोलते हैं मोती झारा। फिर उसके बाद अगर हम बात करें ता, ता से होता है आपका तपेदिक। क्या होता है? तपेदिक। और इसी तपेदिक को हम बोलते हैं टी बी, या फिर फुल फॉर्म इसका होता है ट्यूबरक्लोसिस। क्या होता है? ट्यूबरक्लोसिस। हिंदी में क्या कहते हैं? तपेदिक। और एक डिजीज़ आपका आता है जिसे हम क्या बोलते हैं? जिसे हम बोलते हैं हैजा। जिसे हम क्या बोलते हैं? हैजा, या अंग्रेजी में इसी को बोलते हैं कॉलेरा। कहते हैं ना कि अरे भैया इनको कॉलरा हो गया, तो कॉलरा क्या होता है? हैजा होता है। किस प्रकार का रोग है? तो भैया एक Bacterial Disease है। कैसे होता है? तो संक्रमित भोजन या पानी से होता है, है ना। और इसमें एक रोग और आ जाता है, एक डिजीज और आ जाता है जिसका नाम है भोजन विषाक्तता। क्या नाम है इसका? नाम है भोजन विषाक्तता। अब भोजन विषाक्तता का मतलब क्या होता है? तो इसी को हम कहते हैं food poisioning. इसे हम क्या कहते हैं? Food poisoning. अक्सर आपने सुना होगा कि अरे भैया मैं तो कहीं शादी में गया था, वहाँ से आया तो मुझे क्या हो गया सर, फूड पॉइजन हो गया, जिसकी वजह से मैं क्या था, हॉस्पिटल में एडमिट था। तो भोजन विषाक्तता या फूड पॉइजन किस प्रकार का रोग है सर? तो ये बैक्टीरियल यानी कि जीवाणु से होने वाला रोग है। अब ये क्यों होता है, किस बैक्टीरिया के कारण होता है, इसमें हमें क्या क्या चीज़ें ध्यान देनी चाहिए, ये सारी चीज़ें बताएंगे। और अगर हम बात करें तो एक होता है type of food poisoning. Type of food poisoning मैं एफ पे लिख रहा हूँ, आगे मैं आपको बताऊंगा। तो टाइप जो होता है food poisoning का बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, और ये पी सी एस में भी पूछा था, यानी कि पी सी एस के पेपर में भी क्वेश्चन पूछा था कि ये बताइए जो आपका BOTULISM है, क्या है BOTULISM है, ये किस प्रकार का रोग है, यानी BOTULISM किस प्रकार का रोग है। तो ये भी आपका कैसा डिजीज़ है सर? Bacterial Disease है। क्यों होता है? भोजन विषाक्तता के कारण होता है। क्या क्या सिम्टम होते हैं, अफेक्टेड ऑर्गन क्या होता है और किस बैक्टीरिया के कारण होता है, ये सारी चीज़ें हम कंप्लीट इस वीडियो लेक्चर के अंदर देखने वाले हैं। तो ये क्या था, ध्यान से देखिए, Bacterial Disease पहला था डी यानी डिप्थीरिया, टी यानी कि टिटनस का, तो इसे हम क्या बोलते हैं, काली खांसी या फिर पर्ट्यूसिस बोलते हैं। को से क्या होता है, कोढ़, जिसे कुष्ठ रोग भी बोलते हैं, इसे क्या बोलते हैं, लेप्रोसी।
फिर है नी, नी से क्या होता है सर आपका, नी से आपका होता है निमोनिया, है ना। पी से क्या होता है, यानी आधे प से क्या होता है, प्लेग। फिर टा की बात करें, टा से क्या होता है, तो टा से होता है टाइफॉइड। फिर ता से क्या होता है, ता से होता है तपेदिक, जिसे हम बोलते हैं टी बी या फिर ट्यूबरक्लोसिस। उसके बाद अगर हम बात करें है, तो है से आपका होता है हैजा या फिर कॉलेरा, है ना। फिर एक डिजीज़ मैंने आपको लास्ट में बताया था क्या होता है, तो आपका होता है food poisioning या भोजन विषाक्तता। और उसका टाइप ऑफ food poisioning की बात करें तो ये आपका होता है सर BOTULISM, है ना। तो चलिए ये तो चीज़ें थी, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिए, या फिर अगर आप हैंड रिटन नोट्स बना रहे हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा है आपके लिए, क्योंकि हैंड रिटन नोट्स जो होता है वही आपके असली कमाई होती है और उससे ही आपको ज़्यादा चीज़ें समझ में आती हैं, है ना। बाकी हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप वहाँ पर जाएँ, Nikhil classes ऑफिशियल करके है, आप उसे ज्वाइन करें, आपको पी डी एफ वहाँ पर ज़रूर प्रोवाइड किया जाएगा। तो चलिए इसको इरेज करते हैं और एक एक डिजीज़ के बारे में एकदम बढ़िया से देखते हुए ख़त्म करते हैं। तो आइए अब हम तीन डिजीज़ के बारे में बात करेंगे, तीन बैक्टीरियल डिजीज़ को हम इस स्लाइड में ख़त्म करेंगे। पहला क्या था, डी टीका को निपटाता है ना, तो डी से क्या था आपका, डिप्थीरिया था। डी से क्या था, डिप्थीरिया था। डिप्थीरिया को हम और क्या कहते हैं, तो डिप्थीरिया को हम कहते हैं गलघोंटू की बीमारी। क्या कहते हैं, गलघोंटू की बीमारी कहते हैं। अब गलघोंटू की बीमारी से काफ़ी लोग परिचित होंगे और काफ़ी लोग परिचित नहीं होंगे, है ना। इसमें एक चीज़ जानना है, वेक्टर या वाहक क्या होता है, वेक्टर या वाहक क्या होता है, तो ये आपका होता है सर रूमिनेंट्स। क्या होता है, रूमिनेंट्स। अब रूमिनेंट्स क्या होता है सर, तो रूमिनेंट्स होता है जुगाली करने वाले पशु, जुगाली करने वाले पशु। अब जुगाली करने वाले पशु कौन होते हैं भैया, तो वो जानवर जो क्या करते हैं, हमेशा जुगाली करते रहते हैं, या फिर गांव के शब्दों में से पगुरी करना कहते हैं ना। तो उससे क्या होता है, कैसे होता है बीमारी, ध्यान समझिए। गलघोंटू बीमारी क्यों कहते हैं, एक्चुअली क्या होता है, आप लोग देखे होंगे कि जो रूमिनेंट्स होते हैं वो क्या करते हैं, हमेशा अपना मुंह चलाते रहते हैं ना, जिसकी वजह से क्या होता है कि उनके मुंह में बहुत सारा लार बनता है, बहुत सारा क्या बनता है, लार बनता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जब वो सांस लेते हैं तो वो लार हवा में फैल जाता है, और जब उसके संपर्क में कोई भी छोटा बच्चा आता है तो उसे क्या बीमारी हो जाता है, तब उसे डिप्थीरिया हो जाता है या गलघोंटू की बीमारी हो जाती है, जिसकी वजह से उन्हें सांस लेने में तकलीफ होता है। और उसका क्या होता है भैया, इसीलिए उसका जब बर्थ होता है बच्चों का तो एक वैक्सीन लगा दिया जाता है। कौन सा वैक्सीन लगाया जाता है अभी मैं आपको बताऊंगा, है ना। तो डिप्थीरिया क्या होता है, गलघोंटू की बीमारी किससे होता है, तो रूमिनेंट से होता है, यानी वह पशु जो जुगाली करते हैं या हिंदी में बोले पगुरी करते हैं, है ना। जब वो पगुरी करते हैं या जो रूमिनेंट्स होते हैं उनसे क्या होता है, वो जब सांस लेते हैं उनके मुंह में लार बनता है, और जब वो सांस लेते हैं तो वो एयर में फैल जाता है, और जब उनके कॉन्टैक्ट में कोई बच्चा आता है तो उन्हें क्या हो बीमारी हो जाता है, डिप्थीरिया की बीमारी हो जाती है, है ना। अब अगला जो डिजीज़ था आपका डी टी का, तो वो था आपका टिटनस। इसके बारे में अभी हम अच्छे से पढ़ेंगे, है ना, बट यहाँ पर थोड़ा सा आप टिटनस के बारे में जान लें। तो टिटनस जो होता है सर, ये एक डिजीज़ हो गया। उसका तीसरा डिजीज़ है आपका पर्ट्यूसिस। तीसरा डिजीज़ क्या है? पर्ट्यूसिस, या इसी को बोलते हैं काली खांसी। इसी को हम क्या बोलते हैं? पर्ट्यूसिस को ही हम बोलते हैं काली खांसी। या अगर बात किया जाए तो इसी को हम और क्या बोल देते हैं, और में लिख लीजिएगा, इसी को बोलते हैं हुपिंग कफ। क्या बोलते हैं? हुपिंग कफ बोलते हैं। और हुपिंग कफ क्या होता है सर? तो ये एक तरीके से हो सकता है कुकुर खांसी बोल सकते हैं। यानी कि जब भी कोई खांसता है तो उसे क्या लगता है, ऐसा लगता है सामने वाले को कि कोई कौन खांस रहा है, कोई कुत्ता भौंक रहा है, है ना। तो ये होता है आपका पर्ट्यूसिस, यानी कि काली खांसी, जिसे हम बोलते हैं हुपिंग कफ। तो तीन डिजीज हमने देखा, डिप्थीरिया, टिटनेस और पर्ट्यूसिस, है ना, यानी काली खांसी। अब टिटनेस के बारे में अगर हम बात कर लें यहीं पर, तो टिटनेस की अगर हम बात करें तो ये होता कैसे है, यानी कि टिटनेस की बीमारी होती कैसे है कैसे है तो ये आपका होता है रस्टेड आयरन से। किससे होता है? रस्टेड आयरन से होता है, या इसी को हम हिंदी में कहते हैं जंग लगे हुए लोहे से। कैसे होता है? तो जंग लगे हुए लोहे से ये बीमारी हो जाती है। यानी टिटनेस कैसे होता है? जंग लगे हुए लोहे से हो जाता है। या फिर कहा जाता है कि अगर आपका एक्सीडेंट हो गया है तो आप क्या करिए सर, आप जा करके टिटनेस का इंजेक्शन लगवा लीजिए। टिटनेस का इंजेक्शन लगवा लेने से क्या होता है कि हमारे अंदर के जो बैक्टीरिया रहते हैं वो क्या होते हैं, खत्म हो जाते हैं। यानी रोड पर क्या होता है, या फिर अगर हम रस्टेड आयरन की बात करें या फिर जंग लगे हुए लोहे की बात करें, उसमें क्या होता है, बैक्टीरिया होता है जो हमारे अंदर आ जाता है, जिसकी वजह से समस्याएँ हो जाती हैं, है ना। इसके लिए वैक्सीन भी होता है। एक बार मेरे मेरा मैं गिर ही गया था, चोट लग गया था, तो मैं डॉक्टर के पास गया, मैंने डॉक्टर साहब इंजेक्शन लगा दिया टिटनेस का। तो भाई साहब ने इंजेक्शन लगाया। मैं बोला कि अब तो मैं छः महीने के लिए फ्री हो गया ना, मुझे चोट लगेगा तो मैं छः महीने तक तो मुझे वैक्सीन लगवाना नहीं है। तो <laughs> उन्होंने बोला कि नहीं, आज आपने लगवा लिया है टिटनेस का इंजेक्शन, कल अगर आपको फिर से चोट लगे तो आप फिर आकर के टिटनेस का इंजेक्शन लगवाइए। मैं बोला लेकिन मैंने तो सुना था कि छः महीने बाद ही लगता है। उन्होंने बोला नहीं नहीं नहीं, अब बैक्टीरिया क्या हो गए हैं, जानकार हो गए हैं, इसीलिए वो आपके अंदर ज़्यादा खतरा पैदा कर सकते हैं, इसीलिए आपको फिर से चोट लगे एक महीने बाद तो फिर आकर के इंजेक्शन लगवाइए, है ना। तो ऐसा नहीं होता, दो इंजेक्शन होता है ना, यानी अगर हम वैक्सीन की बात करें टिटनेस के तो दो होता है। लेकिन मैंने इन तीनों को एक साथ क्यों लिखा है, तो मैंने इन तीनों को इसलिए लिखा है क्योंकि इसके लिए एक वैक्सीन होता है जो यूज़ किया जाता है और तीनों के लिए एक ही वैक्सीन लगाया जाता है, और इस वैक्सीन का नाम है D P T triple vaccine. कौन सा वैक्सीन है? यह है आपका D P T triple vaccine. अब D P T triple vaccine का फुल फॉर्म क्या होता है, ध्यान से देखिए। डी से होता है डिप्थीरिया, पी से होता है पर्ट्यूसिस और टी से होता है टिटनेस। और ये इंजेक्शन कब दिया जाता है, तो at the time of birth, at the time of birth. यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि ये बताइए कि जो डी पी टी वैक्सीन होता है वो बच्चों को कब दिया जाता है, तो बच्चों को जन्म के तुरंत बाद ही दिया जाता है, है ना। और डी पी टी किसके लिए होता है, डिप्थीरिया के लिए होता है, टिटनेस के लिए और पर्ट्यूसिस के लिए, इन तीनों के लिए एक साथ जब बच्चे का बर्थ होता है तो ये वैक्सीन लगा दिया जाता है, है ना। अब टिटनेस की अगर एक और बात कर लें तो सर, तो ये तो होता है रस्टेड आयरन से।
या फिर जंग लगे हुए लोहे से, है ना। तो डी पी टी वैक्सीन तो लगा हुआ होता है, फिर आप कहोगे कि सर हमें और वैक्सीन क्यों लगवाना होता है, तो आप यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, ध्यान समझिएगा, इसके लिए वैक्सीन होता है। किसके लिए? तो वैक्सीन की अगर हम बात करें तो ये टिटनेस के लिए एक वैक्सीन होता है, है ना। और टिटनेस के लिए कौन सा वैक्सीन होता है? तो दो वैक्सीन का यूज़ होता है। एक तो आपका होता है टी टी, एक क्या होता है टी टी, और दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है ए टी एस। टी टी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो टी टी का फुल फॉर्म होता है टिटनस टैक्सॉइड। क्या होता है? टिटनस टैक्सॉइड, जो कि हम लोग लगवाते हैं, जो कि हम लोग क्या करते हैं, लगवाते हैं, इंजेक्ट करवाते हैं ना, टिटनस टैक्सॉइड। और ये कब लगता है सर, इसकी वैलिडिटी कितनी होती है? तो इसकी वैलिडिटी होती है सिक्स मंथ या छः महीने के लिए। यानी जो हम लोग टिटनेस का इंजेक्शन लगवाते हैं बीस पच्चीस रुपये का, वो टी टी होता है ना, टिटनेस टैक्सॉइड होता है। एक और होता है जिसका नाम है ए टी एस, इसका फुल फॉर्म होता है anti tetanus anti tetanus serum. क्या होता है? एंटी टिटनेस सीरम, यानी कि अगर आप ये वैक्सीन लगवा लेते हो तो आप कितने साल के लिए छुट्टी हो गया आपका, तो आपका ढाई साल के लिए छुट्टी हो गया, टू पॉइंट फाइव ईयर्स के लिए छुट्टी हो गया। बट ये बहुत कॉस्टली आता है ना, ये पच्चीस सौ रुपये का ही आता है, ठीक। तो पच्चीस सौ रुपये लगाने से अच्छा है कि छः छः महीने पे आप क्या करें, बीस या पच्चीस रुपये का इंजेक्शन लगवा लें, है ना। तो ये तो था आपका डिप्थीरिया, टिटनेस और पर्ट्यूसिस, यानी गलघोंटू की बीमारी, टिटनेस और काली खांसी। टिटनेस में क्या जानना था आपको, जंग लगे हुए लोहे यानी कि रस्टेड आयरन से होता है। क्या क्या वैक्सीन है, तो टिटनेस टैक्सॉइड है और एंटी टिटनेस सेरम है। तो चलिए अब इसको इरेज करते हैं और आगे आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट डिजीज़ है जो कि आपका है कोढ़ या लेप्रोसी। तो चलिए अब हम लेप्रोसी को भी ख़त्म कर लेते हैं। सो, आइए अब हम नेक्स्ट डिजीज डिजीज़ की बात करते हैं और वो क्या है आपका, तो वो है आपका सर कोढ़। ये क्या है आपका कोढ़, और इसे हम क्या बोलते हैं सर, इसे हम बोलते हैं लेप्रोसी। इसे हम क्या बोलते हैं, तो इसे हम बोलते हैं लेप्रोसी। अब एक चीज़ ध्यान दीजिए कि इसके बारे में जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे पहले इसमें पूछ लेगा कि ये बताइए डिस्कवरी किसने किया था, यानी कि अगर हम बात करें कोढ़ का तो डिस्कवरी किसने किया था, तो डिस्कवरी किया था हेंसेन ने। डिस्कवरी किसने किया था, हेंसेन ने किया था। और चूंकि इसका खोज डिस्कवर यानी कि किसने किया था, हेंसेन ने किया था, इसीलिए इसे हम क्या बोलते हैं, इसीलिए इसे हम क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं हेंसेन्स डिजीज़। इसे हम क्या बोलते हैं, हेंसेन्स डिजीज़ बोलते हैं, या इसी को हिंदी में बोल दिया जाए तो इसे कहते हैं हेंसेन की बीमारी। तो मान लीजिए अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि बताइए हेंसेन की बीमारी या हेंसेन्स डिजीज़ किसे कहते हैं, तो ये होता है लेप्रोसी यानी कि कोढ़, है ना। अब देखिए अगर मैं इसकी बात करूं और इसका मैं अगर अफेक्टेड ऑर्गन की बात करूं या प्रभावित अंग की बात करूं तो इसका प्रभावित अंग होता है स्किन यानी कि त्वचा। प्रभावित अंग क्या होता है, स्किन यानी कि त्वचा। कहता है ना कि तुझे कीड़े पड़े, तो भैया कीड़े पड़ने का मतलब क्या है कि ये बीमारी इतनी खतरनाक होती है भाई साहब कि इसमें क्या होता है कि आपका जो स्किन होता है वो सड़ जाता है और इसमें क्या होता है, कीड़े पड़ जाते हैं, है ना। तो इसके लिए एक ट्रीटमेंट होता है।
इसके लिए क्या होता है, एक ट्रीटमेंट होता है, और इस ट्रीटमेंट या इसका यानी इसको हिंदी में क्या कहते हैं, इलाज होता है। और वो आपका क्या होता है, तो वो आपका होता है एम डी टी। क्या होता है आपका, तो वो आपका होता है sir M D T. M D T का मतलब क्या होता है, एम डी टी का मतलब होता है multiple multiple dose therapy, multiple dose therapy, यानी कि एम डी टी इसका ट्रीटमेंट होता है। इसका मतलब क्या होता है, मल्टीपल डोज थेरेपी का मतलब क्या होता है कि जब भी बीमारी होती है तो इतनी ज़्यादा एंटीबायोटिक्स दवाई खिलाई जाती है, इतनी तगड़ी पावर की दवाई खिलाई जाती हैं कि लंग्स या फिर किडनी खराब हो जाते हैं, यानी सॉरी लीवर या फिर आपके क्या खराब होते हैं, किडनी खराब हो जाते हैं, जिसकी वजह से कि पेशेंट क्या है, बचता ही नहीं है। यानी कि कीड़ों को मारने के चक्कर में पेशेंट ही मर जाता है। यानी जब रोगी ही नहीं रहेगा तो रोग कहाँ से रहेगा, रोग भी खत्म हो जाएगा, है ना। तो इसमें क्या जाता है, इसलिए इसको एम डी टी यानी कि मल्टीपल डोज थेरेपी कहते हैं। अब कौन सा बैक्टीरिया है भैया जिसकी वजह से इतनी खतरनाक बीमारी होती है, तो इसके लिए कोई बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु भी होगा। तो जो बैक्टीरिया इसके लिए जिम्मेदार होती है, यानी जो जीवाणु इसके लिए इंपॉर्टेंट जिम्मेदार होता है, वो क्या होता है, तो ये आपका होता है सर माइकोबैक्टीरियम। क्या होता है, माइकोबैक्टीरियम लेप्रे, माइकोबैक्टीरियम लेप्रे। देखिए यहाँ पर मैं दोनों चीज़ आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ा रहा हूँ, तो एकदम भी आप चिंता मत करिएगा, और अगर कहीं भी आपको दिक्कत हो तो आप ज़रूर पूछिए, है ना। और ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान दीजिएगा, जो बैक्टीरिया मैं बता रहा हूँ और जो मैं वैक्सीन बता रहा हूँ वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना। वैक्सीन यानी कि टीका। तो अगर मैं बात करूँ सर आपके बैक्टीरियल डिजीज़ में कोढ़ यानी कि लेप्रोसी के, तो डिस्कवरी किसने किया था, हेंसन ने किया था, है ना। इसीलिए इस बीमारी को और क्या कहते हैं, हेंसेन्स डिजीज़ या हेंसन की बीमारी कहा जाता है। फिर अगर हम बात करें प्रभावित अंग क्या होता है, स्किन होता है। सिम्टम्स या लक्षण की बात करें तो, तो हमारे स्किन का क्या हो जाना, सड़ जाना, उसमें कीड़े पड़ना। ट्रीटमेंट यानी इलाज क्या होता है, एम डी टी होता है, यानी जिसे बोलते हैं मल्टीपल डोज थेरेपी बोलते हैं। इसमें क्या होता है, बहुत तगड़ी पावर की आपको एंटीबायोटिक्स दी जाती हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, किडनी या लीवर खराब हो जाता है और पेशेंट नहीं बच पाता। बैक्टीरिया क्या होता है, किस बैक्टीरिया के कारण होता है, तो माइकोबैक्टीरियम लेप्रे, जिसके कारण ये होता है। वैक्सीन या टीका की बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये है आपका बी सी जी, यानी कौन सा टीका लगता है, बी सी जी का टीका लगता है। जब आप बच्चों को टीका लगवाने जाएं तो उसमें बी सी जी का टीका जरूर लगता है। अब एक क्वेश्चन मैं आपसे और पूछ रहा हूँ कि बताइए बी सी जी का टीका और किसके लिए लगता है। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि बी सी जी का टीका और किस बीमारी के लिए लगता है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बी सी जी का फुल फॉर्म बता देता हूँ। तो बी सी जी का फुल फॉर्म होता है बैसिलस, क्या होता है, bacillus Calmette Calmette Guerin, क्या होता है बी सी जी का full form? Bacillus Calmette Guerin. अब इसके बारे में एक चीज़ आप और जान जाएं कि ये जो हमारे कैलमेट और ग्यूरिन हैं, कौन है? कैलमेट और ग्यूरिन है, ये दो महाशय साइंटिस्ट हैं। यानी कैलमेट और ग्यूरिन क्या है सर? ये साइंटिस्ट हैं, है ना। इन्होंने किसका खोज किया था? बी सी जी के टीके का खोज किया था, इसलिए इन्होंने क्या नाम रख दिया? कैलमेट ग्यूरिन, यानी बैसिलस कैलमेट ग्यूरिन। तो कभी कभी फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछ देता है, तो ये याद कर लीजिएगा, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है ना। तो ये नेक्स्ट डिजीज़ क्या था? कोड यानी कि लेप्रोसी था। डिस्कवरी किसने किया था? हेंसन ने किया था। इसे क्या कहते हैं? हेंसन का रोग या फिर हेंसन डिजीज कहते हैं। अफेक्टेड ऑर्गन क्या होता है? स्किन होता है। ट्रीटमेंट यानी इलाज क्या होता है? एम डी टी यानी मल्टीपल डोज थेरेपी होता है। बैक्टीरिया की बात करें, जीवाणु की बात करें तो होता है माइकोबैक्टीरियम लेप्रे, है ना। और वैक्सीन यानी टीके की बात करें तो होता है बी सी जी यानी कि बैसिलस कैलमेट ग्यूरिन। ये टीका भी कब दिया जाता है? तो at the time of birth यानी कि जन्म के तुरंत बाद दिया जाता है, है ना। तो ये तो आपका था कोड यानी लेप्रोसी। चलिए इसको इरेज करते हैं और नेक्स्ट डिजीज जो आपका निमोनिया है उसके बारे में आपको बता दें। तो अगर हम नेक्स्ट डिजीज़ की बात करें सर तो वो है आपका निमोनिया। नेक्स्ट डिजीज़ की बात करें तो ये कौन सा है? ये है निमोनिया, है ना। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जानना, क्योंकि अक्सर आपने सुना होगा कि भैया उनको निमोनिया हो गया है, है ना। तो ये बच्चों को भी हो जाता है और बड़ों को भी हो जाता है। तो निमोनिया क्यों होता है भैया, कैसे होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको बता दूँ। तो निमोनिया में पहले चीज़ अगर हम जानें तो वो है आपका सर अफेक्टेड ऑर्गन, या इसे हम बोलते हैं प्रभावित अंग। तो निमोनिया में प्रभावित अंग क्या होता है? तो निमोनिया में आपका प्रभावित अंग होता है लंग्स, यानी कि इसे बोलते हैं फेफड़े। लंग्स यानी कि फेफड़े। तो प्रभावित अंग क्या होता है सर? फेफड़े होते हैं। यानी कि अगर किसी को निमोनिया है तो प्रभावित अंग क्या हो जाएगा? लंग्स हो जाएगा या फेफड़ा हो जाएगा। अगर हम बात करें इसके अफेक्टेड ऑर्गन की, या अगर हम बात करें प्रभावित अंग की, तो अफेक्टेड ऑर्गन या प्रभावित अंग क्या होता है? तो सॉरी अफेक्टेड ऑर्गन तो हो गया है। अगर मैं आपसे बात करूं इसके सिम्टम की, किसकी बात करूं? इसके सिम्टम्स की बात करूं या लक्षण की बात करूं, इसे हिंदी में क्या कहते हैं? हिंदी में कहते हैं लक्षण। तो अगर हम इसके लक्षण की बात करें तो वो क्या होता है? तो इसका लक्षण होता है सर सांस फूलना। इसे क्या बोलते हैं? सांस फूलना। सांस फूलना को हम क्या बोलते हैं? इसे इंग्लिश में बोलते हैं इन्फ्लेशन ऑफ लंग्स। क्या बोलते हैं इसे? इन्फ्लेशन ऑफ लंग्स, यानी कि सांसों का फूलना, इन्फ्लेशन ऑफ लंग्स, है ना। या फिर क्या होता है? फेफड़ों का काम रुक जाना, फेफड़ों का काम रुक जाना भी इसे हम बोल सकते हैं, है ना। देखिए इस डिजीज़ में एक्चुअली होता क्या है, मैंने आपको पढ़ाया था रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो ये आपका होता है लंग्स, और ये आपके क्या होते हैं? ये होते हैं एल्वेली सैक, है ना। इसमें क्या होता है? एल्वेली सैक होता है। अगर आपने नहीं पढ़ा तो रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़िए। इसमें क्या होता है, इसे हम बोलते हैं विंड पाइप। ये हमारा क्या होता है? ये हमारा होता है विंड पाइप। ये क्या होता है? विंड पाइप, यानी कि सांस यहाँ से हम एयर अंदर लेते हैं ना। तो क्या होता है निमोनिया में, ध्यान दीजिएगा, ये जो इसका विंड पाइप होता है, विंड पाइप जो होता है ये वाला, तो ये विंड पाइप को क्या कर देता है, विंड पाइप को चोक कर देता है। विंड पाइप को क्या करता है ये डिजीज़ चोक कर देता है, यानी जो बैक्टीरिया अभी मैं आपको लिखाने जाऊंगा वो, जिसकी वजह से क्या होता है, सांस लेने में काफ़ी तकलीफ होता है और जी जी करके आवाज़ आता है ना, यानी सांस लेने में उस टाइप की आवाज़ आती है। क्यों आती है? क्योंकि जो विंड पाइप होता है उसे चोक कर देता है, है ना, निमोनिया में। अब अगर हम बात कर लें इसमें, तो ये बताइए कि किस बैक्टीरिया के कारण ये होता है, कौन सा जीवाणु है जिसके कारण हमें क्या होता है, निमोनिया हो जाता है। तो जो जीवाणु है इसका नाम है स्ट्रेप्टोकोकस। इसका नाम क्या है? इसका नाम है स्ट्रेप्टोकोकस, या इसी को हम क्या बोलते हैं, या इसी को हम बोलते हैं डिप्लोकोकस बोलते हैं। हिंदी में अगर इसको लिखा जाए तो क्या होता है, स्ट्रेप्टोकोकस, या इसी को हम क्या बोलते हैं, या इसी को हम बोलते हैं डिप्लोकोकस, डिप्लोकोकस। तो अब हमें ये भी जानना ज़रूरी है कि ये बताइए अगर बैक्टीरिया ये है तो भैया हमें आप बताइए कि वैक्सीन क्या होगा फिर। जब बैक्टीरिया ये है तो वैक्सीन यानी कि टीका क्या होगा जिससे हम क्या हो सकते हैं, ठीक हो सकते हैं। अभी तक हमने क्या देखा, निमोनिया में हमने देखा अफेक्टेड ऑर्गन यानी प्रभावित अंग के बारे में, तो वो लंग्स यानी कि फेफड़े होते हैं। सिम्टम्स यानी लक्षण क्या होता है, तो सांस फूलना, इन्फ्लेशन ऑफ लंग्स बोल देते हैं, है ना, या फिर हम क्या बोलते हैं, फेफड़ों का फूल जाना या फिर फेफड़ों का काम रुकना। सांस फूलने को हम लिख सकते हैं यहाँ पर फेफड़ों का फूल जाना। इसे हम क्या लिख सकते हैं, इसे हम लिख सकते हैं फेफड़ों का फूलना। फेफड़े क्या होते हैं, फूल जाते हैं, है ना, तो इन्फ्लेशन ऑफ लंग्स हो गया। फिर हम बात करें बैक्टीरिया यानी जीवाणु क्या होगा, स्ट्रेप्टोकोकस या डिप्लोकोकस, है ना। ये क्या करता है, जो हमारा लंग्स है विंड पाइप है, क्या है, विंड पाइप है, तो विंड पाइप को ये क्या कर देता है सर, विंड पाइप को ये चोक कर देता है, जिसकी वजह से सांस लेने में तकलीफ होती है और जी जी की आवाज़ आती है। या वैक्सीन या टीका की अगर हम बात करें तो वो आपका होता है न्यूमोकोकल। ये क्या होता है, ये आपका होता है न्यूमोकोकल। हिंदी में भी लिख देता हूँ इसको, इसको बोलते हैं न्यूमोकोकल, है ना। तो ये जो आपका वैक्सीन होता है वो आपका न्यूमोकोकल होता है, है ना। तो न्यूमोनिया में इतनी सारी चीज़ें थी जो आपको जानना ज़रूरी था। अफेक्टेड ऑर्गन देख लिया हमने, सिम्टम हमने देख लिया, उसके बाद हमने बैक्टीरिया देख लिया, और जो वैक्सीन का यूज़ होता है वो हमने वैक्सीन देख लिया। अब इसी में एक डिजीज़ हम और देख लेते हैं जो कि आपका है प्लेग। एक डिजीज़ की बात और कर लेते हैं, ये है आपका प्लेग, है ना। प्लेग को हम और क्या कहते हैं, तो इसी को हम बोलते हैं सर ब्लैक डेथ डिजीज़। इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं ब्लैक डेथ डिजीज़, यानी कि इसे हम क्या बोलते हैं, तो इसे हम बोलते हैं काली मृत्यु का रोग, काली मृत्यु का रोग। देखिए ये डिजीज़ कब फैला था, तो ये वर्ल्ड वॉर के टाइम फैला था, जब विश्व युद्ध हुआ था उस समय पे ये रोग फैला था। अगर हम बात करें इसके वेक्टर की, प्लेग में पहली चीज़ आपको जानना ज़रूरी है, अगर हम बात करें इसके वेक्टर या वाहक की, तो वो क्या था, तो वो था आपका इन्फेक्टेड रैट। क्या था, इन्फेक्टेड रैट था, या इसी को हिंदी में कहते हैं संक्रमित चूहा। क्या कहते हैं, संक्रमित चूहा।
है ना। अब देखिए इसके बारे में एक चीज़ और जान लेते हैं कि इसका जो बैक्टीरिया है वो क्या था, है ना। तो बैक्टीरिया के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद फिर मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा डिटेल में। इसके बैक्टीरिया या जीवाणु की बात का अगर हम करें, है ना, अभी मैं आपको बताऊंगा कि इसे ब्लैक डेथ डिजीज़ क्यों कहते हैं या चूहे से कैसे हो जाता है ना। तो बैक्टीरिया जीवाणु की बात करें तो प्लेग में कौन सा बैक्टीरिया होता है, तो ये आपका होता है यर्सीनिया, क्या होता है, यर्सीनिया पेस्टिस, यर्सीनिया पेस्टिस होता है, है ना। तो प्लेग की बात करें या जिसे बोलते हैं ब्लैक डेथ डिजीज, तो वेक्टर क्या है, वाहक क्या है, इन्फेक्टेड यानी संक्रमित चूहा है। बैक्टीरिया जीवाणु क्या है, तो यर्सीनिया पेस्टिस है। अब आप कह रहे हो कि सर फटाक से बता दीजिए फिर हमारा अफेक्टेड ऑर्गन क्या होता होगा। अगर हम अफेक्टेड ऑर्गन की बात कर लें या फिर अगर हम किसकी बात कर लें, प्रभावित अंग की बात कर लें, तो ये क्या होता है, ये भी आपका होता है सर लंग्स। क्या होता है, लंग्स, यानी कि फेफड़ा ही होता है, कि फेफड़ा, है ना। सो होप कि आपको समझ में आया होगा। अब ब्लैक डेथ डिजीज़ क्यों कहते हैं, काली मृत्यु का रोग क्यों कहते हैं, या फिर वेक्टर वाहक क्या है, ध्यान समझिए। एक्चुअली क्या है कि संक्रमित चूहा ये होता कैसे था मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे मान लीजिए कि आप खाना खाने बैठे हैं, आपको अचानक से किसी का अर्जेंट कॉल आ गया, आप चले गए फ़ोन पे बात करने के लिए, है ना। उतने में एक चूहा आया, उस उसने क्या किया, आपके भोजन को चखा और चख करके चला गया। फिर जब आप आए तो बड़ा स्वाद लेकर के आपने उस खाने को खाया, तो आपको क्या हो जाता है, उससे प्लेग हो जाता है, है ना। यानी कि इन्फेक्टेड रैट के कनेक्शन में अगर कहीं भी आप थोड़े से भी आ गए तो उससे यह बीमारी आपको हो सकती है, है ना। अब क्या हुआ कि जब वर्ल्ड वॉर हो रहा था तो वियतनाम के लोगों को प्लेग की महामारी फैल गई। जैसे आज के टाइम में कोरोना वैक्सीन फैला है, वैसे उस समय में प्लेग फैला हुआ था। और प्लेग में होता क्या था कि गांव के गांव में लोग मर जाते थे, इतना ज़्यादा डिजीज़ फैल गया कि लोग मर जाते थे, बहुत ज़्यादा मात्रा में मर जाते थे। कोरोना में क्या हुआ कि वर्ल्ड वाइड फैल गया, लेकिन प्लेग क्या था, एक एक जगहों पर पहुँचता गया और सबको क्या करता गया, ख़त्म करते गया। लेकिन जितनी दूर तक फैला था उतनी ही दूर में सबको ख़त्म करता चला गया, है ना। अब क्या हुआ कि भारत के लोग बहुत ज़्यादा भावुक हुए, ये भारत में भी फैला। तो भारत के एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने क्या बोला कि भैया जब ये हो रहा है चूहों से, तो हम लोग एक काम करते हैं कि मैं ऑफ़र कर रहा हूँ कि आप क्या करिए, चूहों को पकड़ करके उनके क्या कर दीजिए भैया, पूंछ को काट करके हमें दीजिए, हम आपको एक पूंछ का पाँच सौ रुपये देंगे। अब भारत में अखंड बेरोजगारी बचपन से ही है, यानी कि शुरू से ही है। तो लोगों ने क्या किया, चूहे को पकड़ा, उनका पूंछ काटा, देते गए, और एक बंदा आया, चार पूंछ काट करके देते गया, और क्या हुआ, दो दो हज़ार रुपये लिया और अपना काम मजे से किया, है ना। लेकिन उसके बाद एक बहुत विद्वान आदमी थे, उन्होंने आकर के बोले कि भैया आप कितने चूहों को मरवाएंगे? जो चूहा होता है वो एक दिन में अट्ठारह बार रिप्रोडक्शन यानी कि प्रजनन क्रिया कर सकता है। इसका मतलब मारते मारते परेशान हो जाएंगे, लेकिन अगर वो बच्चे पैदा करने पर आ गया तो इतने बच्चे पैदा करेगा कि आप कंफ्यूज हो जाएंगे, है ना। तो उसके बाद फिर क्या हुआ, उन्होंने बोला कि जो बैक्टीरिया है आप उसका खोज करिए और उसको नष्ट करने की कोशिश करिए। तब जाकर के सामने क्या निकल कर बैक्टीरिया यानी जीवाणु, और ये आपका क्या है, यर्सिनिया पेस्टिस, और यही इसका क्या है, यही इसका वैक्सीन भी है, यानी वैक्सीन लगाया नहीं जाता, क्या किया जाता है। अब आप देखते हो कि जितने भी नाले होते हैं, जितने भी गटर होते हैं, उसमें ही यर्सिनिया पेस्टिस को मारने के लिए क्या किया जाता है, दवा यानी वैक्सीन का छिड़काव किया जाता है, जिसकी वजह से प्लेग अब एक तरीके से ख़त्म हो गया और लोगों को नहीं होता। ब्लैक डेथ डिजीज इसलिए कहा जाता था क्योंकि मरते टाइम क्या होता था, लंग्स पे काले काले धब्बे हो जाते थे, जिसकी वजह से इंसान की मृत्यु हो जाती थी। सो होप कि आपको न्यूमोनिया और प्लेग भी समझ में आया होगा। चलिए अब अगले स्लाइड में हम टाइफाइड, टी बी, हैजा यानी कि कॉलेरा और food poisoning और BOTULISM को खत्म। अब हम नेक्स्ट डिजीज़ की बात बात कर लेते हैं, जो आपका क्या है, तो ये आपका है मोती झारा, या इसी को हम बोलते हैं टाइफाइड। क्या बोलते हैं? टाइफाइड, या इसी को हम बोलते हैं मोती झारा। क्या बोलते हैं? मोती झारा बोलते हैं, है ना। तो क्या होता है सर ये टाइफाइड या फिर मोती झारा, तो आइए हम इसको भी देख लेते हैं। मैक्सिमम लोगों को टाइफाइड हुआ होगा या फिर होता भी है ना। तो टाइफाइड जब होता है सर, तो इसमें आपका अफेक्टेड ऑर्गन क्या होता है? अगर हम बात करें कि इसका अफेक्टेड ऑर्गन यानी प्रभावित अंग क्या होता है, तो ये आपका होता है फुल बॉडी। क्या होता है? फुल बॉडी, या इसी को हम बोल सकते हैं सर संपूर्ण शरीर। क्या होता है भैया? संपूर्ण शरीर होता है। क्यों संपूर्ण शरीर होता है? क्योंकि जब टाइफाइड होता है तो उससे हम लोग क्या रहते हैं, दिन भर बुखार रहता है, जिसकी वजह से पूरा शरीर ग्रसित रहता है। और ये जो बीमारी होता है सर, इसमें अगर हम सिम्टम या फिर लक्षण की बात कर लें तो क्या सिम्टम यानी लक्षण होता है जिसकी वजह से बीमारी होता है, तो एक ही चीज़ आपको इसमें देखने को मिलेगा, और वो क्या है, तो वो है आपका अनकंडीशनल फीवर। क्या है? Unconditional fever. अब अनकंडीशनल फीवर का मतलब क्या होता है, तो अनकंडीशनल फीवर का मतलब होता है चढ़ता उतरता बुखार। क्या है? चढ़ता उतरता बुखार, यानी कि ये डिजीज़ जिसको हो जाता है उसे क्या होता है, एक बार फीवर बहुत ज़्यादा होगा फिर फीवर उतर जाएगा, है ना। देखिए क्या होता है ना, इसे मोह ज्वर भी बोलते हैं। टाइफाइड को क्या बोलते हैं? मोह ज्वर भी बोलते हैं। क्यों बोला जाता है? क्योंकि क्या होता है कि आपको डॉक्टर्स भी सलाह देते होंगे कि अगर आपका टाइफाइड ठीक भी हो जा रहा है तो आप कम से कम दस दिन तक आप कोई भी तेल मसाला वाली चीज़ें खाने से बचें। क्यों? क्योंकि ये डिजीज़ फिर से हो सकता है, इसीलिए इसे मोह ज्वर कहा जाता है ना। तो अफेक्टेड ऑर्गन क्या होता है? फुल बॉडी या संपूर्ण शरीर। सिम्टम्स की बात करें तो अनकंडीशनल फीवर या फिर चढ़ता उतरता बुखार। अब इसके बैक्टीरिया की बात कर लें, किसकी बात कर लें? बैक्टीरिया की बात कर लें या जीवाणु की बात कर लें, तो जीवाणु क्या होता है सर? तो वो आपका होता है सैल्मोनेला। क्या होता है? ये होता है सैल्मोनेला टाइफे। सैल्मोनेला टाइफे क्या है? तो याद कर लीजिए, ये सब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ये आपका सैल्मोनेला टाइफे।
और इतना याद रखिए कि ये सब एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है, आपको चार ऑप्शन दे देगा और पूछेगा कि बताइए जो टाइफाइड है उस वो किस बैक्टीरिया के कारण होता है। एक क्वेश्चन क्या पूछ लेगा, बताइए जो टाइफाइड है वह कैसा रोग है। ऑप्शन देगा Fungal Disease है, Protozoan Disease है, Bacterial Disease है, वायरल डिजीज है। अब आप सही करिए उसको। पूछ देगा कि सिम्टम्स क्या होता है, तो अनकंडीशनल फीवर होता है। बैक्टीरिया क्या है, सल्मोनेला टाइफे है। अब भैया जब बैक्टीरिया है तो क्या इसका वैक्सीन भी होता होगा? जी बिल्कुल, इसका वैक्सीन या टीका होता होगा। तो वैक्सीन क्या होता है इसका, तो ध्यान से देखिएगा और याद कर लीजिएगा, ये आपका होता है टाइफेरॉल। क्या होता है? टाइफेरॉल होता है। यानी इसके भी दो वैक्सीन होते हैं, इसके भी दो वैक्सीन होते हैं। पहला होता है टाइफेरॉल, दूसरा होता है टैब। दूसरा क्या होता है? टैब। यानी इसे हम क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं typhoid, typhoid A and B. क्या बोलते हैं? Typhoid A and B. तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट था आपके लिए, टाइफाइड यानी मोती झारा के लिए क्या अफेक्टेड ऑर्गन की बात करें, हमारे प्रभावित अंग की बात करें तो वह फुल बॉडी यानी कि संपूर्ण शरीर। सिम्टम्स यानी लक्षण की बात करें तो क्या है, अनकंडीशनल फीवर या फिर चढ़ता उतरता बुखार। बैक्टीरिया यानी जीवाणु की बात करें तो वो क्या है, तो वह सल्मोनेला टाइफे, या हिंदी में भी क्या कहते हैं, सल्मोनेला टाइफे ही कहते हैं। वैक्सीन की बात करें तो दो वैक्सीन लगाया जाता है, एक है टाइफेरॉल, दूसरा है टैब यानी कि टाइफाइड ए एंड बी। अब देखिए आपको ये चीज़ जानना जरूरी है, एक बार मैं रिवाइज करवा दूं तो सबसे पहला क्या था, डिप्थीरिया, जिसे हम बोलते हैं गलघोटू की बीमारी। कैसे होता है, तो रूमिनेंट से होता है, यानी कि जुगाली करने वाले पशुओं से होता है। दूसरा था पर्टुसिस यानी काली खांसी, जिसे हम हुपिंग कफ भी बोल देते हैं, है ना, या फिर कुकुर खांसी भी बोलते हैं। तीसरा होता है टिटनेस। क्या होता है टिटनेस, कैसे होता है, रस्टेड आयरन से होता है। रस्टेड आयरन का मतलब होता है जंग लगे हुए लोहे से होता है। दो वैक्सीन लगाया जाता है, कौन कौन सा लगाया जाता है, एक तो होता है आपका टेक्सॉइड और दूसरा क्या होता है टिटनेस टेक्सॉइड, और दूसरा क्या होता है, दूसरा आपका होता है ए टी एस, जिसे हम क्या बोलते हैं, एंटी टिटनेस सीरम बोलते हैं। आ रही बात समझ में? तो जो टी टी होता है टिटनेस टेक्सॉइड वो छः महीने का होता है, और जो आपका ए टी एस होता है वो ढाई साल का होता है और पच्चीस सौ रुपये के आसपास मिलता है। और इन तीनों को मिला करके बात की जाए तो एक वैक्सीन लगाया जाता है जन्म के तुरंत बाद, वह है डी पी टी यानी कि डिप्थीरिया, पर्टुसिस और आपका जो होता है टिटनेस, इन तीनों के लिए एक साथ वैक्सीन लगाया जाता है, जिसका नाम है D P T triple vaccine. D P T triple vaccine याद कर लीजिएगा। फिर हम आगे बढ़े तो हम लोग कोड यानी लेप्रोसी के बारे में। लेप्रोसी का डिस्कवर किसने किया था, हेंसेन ने किया था, इसलिए उसे क्या कहते हैं, हेंसेन की बीमारी भी कहा जाता है। फिर अगर हम लेप्रोसी की बात कर लें सर, तो लेप्रोसी में कौन सा वैक्सीन लगाया जाता है, तो बी सी जी लगाया जाता है, नहीं बैसिलस कैलमेट ग्यूरिन लगाया जाता है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आपको जानना है। निमोनिया में क्या होता है, इन्फ्लेशन ऑफ लंग्स यानी कि फेफड़े फूल जा रहे थे। और क्या हो रहा था सर उसमें, मैंने आपको बता दिया था कि जो उनका विंड पाइप होता है वो चोक हो जाता है, जिसकी वजह से समस्याएं हो जाती हैं और सांस लेने में तकलीफ होता है, है ना। फिर हमने प्लेग के बारे में देखा, उसे ब्लैक डेथ डिजीज़ क्यों कहते हैं वो हमने देखा। फिर उसके बाद हमने टाइफाइड अभी देखा कि टाइफाइड क्या है, full body unconditional fever, salmonella typhi और टाइफेरॉल या फिर टैब।
तो चलिए अब इसको इरेज करते हैं और जो नेक्स्ट डिजीज़ है आपका वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे क्वेश्चन उससे बनते हैं, जो कि है आपका टी बी। उसमें हम देखेंगे कि ट्रीटमेंट क्या होता है, उसमें हम आपको देखेंगे कंफर्मेटरी टेस्ट क्या होता है, उसमें हम आप के लिए देखेंगे कि कौन सा बैक्टीरिया होता है, फिर उसके सिम्टम्स क्या क्या होते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको जानना है। चलिए इसको इरेज करते हैं और अब आपको हम किसके बारे में बता देते हैं, तो हम आपको अब टी बी यानी ट्यूबरक्लोसिस के बारे में बता देते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए, सॉरी <laughs> ये जो मैं बताने जा रहा हूँ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो क्या है, तो ये है आपका सर टी बी, यानी कि टी बी को हम हिंदी में कहते हैं तपेदिक। टी बी को हिंदी में क्या कहते हैं, तपेदिक कहते हैं, या इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं ट्यूबरक्लोसिस। क्या कहते हैं, इसे कहते हैं ट्यूबरक्लोसिस यानी टी बी, है ना। अब टी बी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है कि अच्छा ये बताइए जो आपका टी बी है इसका डिस्कवरी किसने किया था, यानी कि टी बी रोग का खोज किसने किया था। तो टी बी का खोज किया था रॉबर्ट कोच ने। किसने किया था, रॉबर्ट कोच ने किया था, तो याद कर लीजिएगा। फिर एक क्वेश्चन पूछता है कि बताइए world T B day, world T B day यानी कि विश्व टी बी दिवस कब मनाया जाता है। तो विश्व टी बी दिवस मनाया जाता है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च यानी कि चौबीस मार्च को। तो ये चीज़ भी आप याद रख लीजिएगा, आपके लिए जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। तो टी बी की बात करें इसे ट्यूबरक्लोसिस बोलते हैं। डिस्कवरी किसने किया था, रॉबर्ट कोच ने किया था। वर्ल्ड टी बी डे कब मनाया जाता है सर, तो चौबीस मार्च को मनाया जाता है, यानी विश्व टी बी दिवस। फिर अगर हम बात कर लें सर इसके अफेक्टेड ऑर्गन की, इसके फिर हम किसकी बात करेंगे, सिम्टम्स की बात करेंगे। इसके बाद हम किसकी बात करेंगे, चलिए पहले अफेक्टेड ऑर्गन देख लेते हैं। तो अफेक्टेड ऑर्गन क्या है, आप लोग देखते होंगे कि खांसी आता है बहुत ज़्यादा। क्या होता है, खांसी आता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, तो इसके वजह से क्या प्रभावित होता है, हमारा लंग्स प्रभावित होता है, यानी कि फेफड़े प्रभावित होते हैं। अब आपको कहोगे अरे सर कितना ज़्यादा फेफड़े का नाम आ रहा है ना, जेठालाल होते हैं तो खुश हो जाते हैं ना, क्योंकि उनको फाफड़ा जलेबी बहुत पसंद है। तो अफेक्टेड ऑर्गन क्या होता है, लंग्स यानी कि फेफड़े होते हैं। सिम्टम्स क्या क्या होते हैं, तो तीन सिम्टम्स होते हैं। पहला क्या होता है, पहला होता है एक्सेसिव कफ। एक्सेसिव कफ का मतलब क्या होता है, एक्सेसिव कफ का मतलब होता है अत्यधिक खांसी। एक्सेसिव कफ का मतलब क्या होता है, अत्यधिक खांसी, अत्यधिक खांसी सॉरी। दूसरे की अगर हम बात करें तो ये क्या होता है, हाई फीवर। क्या होता है, हाई फीवर, यानी कि तेज़ बुखार भी होता है इस रोग में, है ना। उसके बाद तीसरे की अगर बात करें सर तो बहुत तेज़ी से आपका वेट लॉस होता है। बहुत तेज़ी से क्या होता है, वेट लॉस होता है, यानी कि वज़न घटने लगता है ना। तो क्या होता है, वज़न घटने लगता है। तो अगर अफेक्टेड ऑर्गन की बात करें तो क्या है, लंग्स यानी कि फेफड़े। सिम्टम्स क्या क्या हैं, लक्षण क्या क्या हैं, तो एक्सेसिव कफ यानी कि बहुत ज़्यादा खांसी आता है, हाई फीवर होता है यानी तेज़ बुखार होता है, वेट लॉस यानी कि वजन घटने लगता है। तो अफेक्टेड ऑर्गन हो गया, सिम्टम हो गया। अब एक चीज़ मैंने आपको बताया था कि इसमें हम देखेंगे कि इस किस बैक्टीरिया के कारण होता है, यानी कि किस जीवाणु के कारण ये रोग होता है। तो अगर जो बैक्टीरिया इसमें जिम्मेदार होता है वो आपका क्या होता है, बैक्टीरियम माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। क्या होता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस होता है। यानी कि किस बैक्टीरिया के कारण होता है? तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस के कारण ये रोग होता है। अब अगली चीज़ इसमें आती है कि अच्छा ये बताइए भैया वैक्सीन क्या यूज़ होता है, यानी कि कौन सा टीका लगाया जाता है। तो मैंने आपसे पूछा था जब लेप्रोसी पढ़ा रहा था कि बताइए बी सी जी का टीका और किस रोग के लिए यूज़ किया जाता है, तो वो आपका होता है सर टी बी। यानी कि बी सी जी का टीका कब लगाया जाता है? टी बी के लिए भी लगाया जाता है। कब लगाया जाता है? तो जन्म के तुरंत बाद लगाया जाता है। यानी बी सी जी का टीका किसके किसके लाभदायक होता है? टी बी के लिए लाभदायक होता है और लेप्रोसी यानी कोढ़ के लिए लाभदायक होता है। तो डिस्कवरी रॉबर्ट कोच ने किया था। वर्ल्ड टी बी दिवस कब मनाया जाता है? चौबीस मार्च को। अफेक्टेड ऑर्गन यानी प्रभावित अंग क्या होता है? लंग्स यानी कि फेफड़े होते हैं। सिम्टम्स क्या होता है? एक्सेसिव कफ यानी अत्यधिक खांसी, हाई फीवर यानी कि तेज बुखार, वेट लॉस यानी कि वजन घटने लगता है। बैक्टीरिया क्या होता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, हिंदी में लिख दें इसको तो इसे बोलते हैं mycobacterium mycobacterium tuberculosis tuberculosis mycobacterium tuberculosis. फिर अगर हम बात कर लें वैक्सीन क्या होता है, तो वैक्सीन आपका होता है बी सी जी यानी कि बैसिलस कैलमेट ग्यूरिन, बी सी जी यानी कि बैसिलस कैलमेट ग्यूरिन। अब एक चीज़ इसके लिए हम जानेंगे कि बताइए इसके लिए ट्रीटमेंट क्या होता है। ट्रीटमेंट यानी कि इलाज की बात करें, इलाज क्या होता है सर। और उसके बाद एक आखिरी चीज़ इसमें हम जानेंगे कि बताइए ट्रीटमेंट के बाद इसका कंफर्मेटरी टेस्ट क्या होता है, यानी डॉक्टर किस चीज़ का टेस्ट कराने के लिए बोलते हैं। यानी डॉक्टर बोलते हैं आपको ना कि भैया चलिए इसका जांच करवाइए, तो जांच का नाम क्या होता है। तो आप ट्रीटमेंट इसके इलाज में अगर आप हॉस्पिटल हॉस्पिटल जाते होगे तो आप देखे होगे कि आपको एक छोटा सा या फिर बड़ा सा बैनर दिखता है और उस पर लिखा होता है डॉट्स। बैनर पर क्या लिखा होता है? डॉट्स लिखा होता है। तो डॉट्स क्या होता है सर? ये आपके टी बी का इलाज होता है। डॉट्स का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है direct direct observation direct observation treatment, direct observation treatment of short course, of short course. थोड़ा जगह कम है, ध्यान समझिएगा। ट्रीटमेंट यानी इलाज क्या होता है, तो इलाज इसका होता है डॉट्स। या डॉट्स का फुल फॉर्म क्या होता है? Direct observation treatment of short course, direct observation treatment of short course. Short course क्यों कहा गया है? क्योंकि इसका जो इलाज है वो छः से नौ महीने के लिए होता है। कितने महीने के लिए? छः से नौ महीने के लिए। और डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन का मतलब क्या है कि जो डॉक्टर्स होते हैं वो अपने सामने पेशेंट को बुला करके दवा देते हैं, क्योंकि अगर एक दिन का भी दवा मिस हो जाता है तो ये बीमारी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और विशाल रूप ले सकता है। इसीलिए इसे क्या बोलते हैं? Direct observation treatment of short course course बोलते हैं। तो अगर आपको बोला जाए डॉट्स का आप क्या करके आइए सर, इलाज करवाइए, तो डॉट्स का इलाज क्या होता है सर? आपका टी बी का होता है। अगर कंफर्मेटरी टेस्ट की बात करें तो कौन सा जाँच कराया जाता है जिसमें पता चले कि टी बी है, तो ये आपका होता है सर मोन्टॉक्स। ये क्या होता है? ये आपका होता है मोन्टॉक्स।
इसे हिंदी में क्या कहते हैं? इसे हिंदी में कहते हैं मोन्टॉक्स, है ना। तो चलिए अगर मैं बात करूं तो डिजीज़ क्या है? टी बी यानी कि तपेदिक, जिसे हम बोलते हैं ट्यूबरक्लोसिस। डिस्कवरी किसने किया था? रॉबर्ट कोच ने किया था। वर्ल्ड टी बी डे कब मनाया जाता है? चौबीस मार्च को मनाया जाता है। अफेक्टेड ऑर्गन क्या है? लंग्स यानी कि फेफड़े हैं। सिम्टम्स क्या हैं? एक्सेसिव कफ, अत्यधिक खांसी, हाई फीवर, तेज बुखार, वेट लॉस यानी वजन घटना। बैक्टीरिया क्या है? तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। वैक्सीन क्या है? तो वैक्सीन आपका है बी सी जी। बी सी जी का फुल फॉर्म मैंने कराया था, बैसिलस कैलमेट क्यूरिन, जिसमें कैलमेट और ग्यूरिन क्या है? साइंटिस्ट हैं। ट्रीटमेंट यानी कौन सा इलाज कराया जाता है? तो dots का कराया जाता है, यानी direct observation treatment of short course, जो कि छः से नौ महीने का होता है। कंफर्मेटरी टेस्ट क्या होता है सर? तो मोन्टॉक्स होता है। कंफर्मेटरी टेस्ट क्या होता है? मोन्टॉक्स होता है। तो ये तो था आपका बैक्टीरियल डिजीज में टी बी, जिसे हम बोलते हैं ट्यूबरक्लोसिस, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था आपके लिए, है ना। तो डिप्थीरिया, टिटनस, काली खांसी, कोढ़ यानी लेप्रोसी, निमोनिया, प्लेग, टाइफाइड, तपेदिक यानी कि टी बी हो गया। अब आपका कुछ डिजीज़ बचा जो कि हैजा, जिसे बोलते हैं कॉलेरा। उसका फिर हम देखेंगे food poisoning यानी भोजन विषाक्तता, और उसका एक टाइप जो कि है BOTULISM, उसके बारे में। चलिए इसको इरेज करते हैं और उसको भी आपको बता कर खत्म करते हैं। तो आइए अब हम नेक्स्ट डिजीज़ देख लेते हैं जो कि आपका बैक्टीरियल डिजीज़ में कॉलेरा यानी कि हैजा। <laughs> अभी मैं लिख रहा हूँ ना, तीन और डिजीज़ आपको पढ़ना है। कौन कौन से? पहला है कॉलेरा जिसे बोलते हैं हैजा, दूसरा आपका क्या है food poisoning जिसे बोलते हैं भोजन विषाक्तता, और food poisoning का एक पार्ट है जिसे बोलते हैं BOTULISM. और इस टाइम बहुत ज़्यादा चर्चा में है BOTULISM ना, और इस बार पी सी एस के प्री में भी पूछा था आपसे BOTULISM के बारे में। तो देख लेते हैं इन डिजीज़ के बारे में, और इंपॉर्टेंट है आपके लिए, और जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं सब कराई जाएंगी। तो नेक्स्ट डिजीज डिजीज़ की अगर हम बात करें तो ये आपका है कॉलेरा, या इसे हम बोलते हैं हैजा। कॉलेरा को हम क्या बोलते हैं? हैजा बोलते हैं। अब कैसे हमें पता चलेगा कि हमें हैजा हुआ है, क्या हुआ है? तो इसके हम बात करेंगे अफेक्टेड ऑर्गन की। अफेक्टेड ऑर्गन मतलब क्या होता है? प्रभावित अंग, यानी कि कौन सा अंग प्रभावित होता है। दूसरा हम बात करेंगे सिम्टम्स की, यानी कि लक्षण की बात करेंगे कि किस लक्षण के कारण ये रोग होता है। उसके बाद हम बात करेंगे बैक्टीरिया की, कौन सी बैक्टीरिया है या कौन सा जीवाणु है जिसकी वजह से ये रोग हो रहा है। और इसके बाद हम एक चीज़ का और यूज़ करेंगे, और वो जो है आपका वो है स्प्रेड बाई। स्प्रेड बाई यानी कि ये कैसे फैलता है। स्प्रेड बाई का मतलब क्या होता है? कैसे फैलता है ना। तो पहली चीज़ अगर हम बात करें तो अफेक्टेड ऑर्गन क्या होगा? तो जाहिर सी बात है जो अफेक्टेड ऑर्गन होगा वो हमारा इंटेस्टाइन होगा। क्या होगा? इंटेस्टाइन या फिर आंत। कौन सा आंत होगा? तो छोटी आंत होगी, है ना, छोटी आंत, या फिर हम बोल सकते हैं आंत। ये क्या होता है? इसमें प्रभावित अंग होता है। अगर हम सिम्टम यानी लक्षण की बात करें तो लक्षण क्या होता है सर? तो दो लक्षण होते हैं। पहला क्या? पहला होता है वॉमिटिंग। पहला क्या होता है? पहला होता है वॉमिटिंग, और दूसरा क्या होता है? दूसरा आपका होता है लूज मोशन। दूसरा क्या होता है? लूज मोशन होता है, यानी हिंदी में बोले इसे बोलते हैं उल्टी, और इसे क्या बोलते हैं? दस्त। तो उल्टी और दस्त दोनों चालू हो जाता है जब कॉलेरा या हैजा होता है, है ना। तो हम बैक्टीरिया जानने से पहले पहले देखेंगे कि ये फैलता कैसे, स्प्रेड बाय यानी फैलता कैसे। जाहिर सी बात है कि अगर ये पेट की समस्या है तो क्या होता होगा, कैसे फैलता होगा? तो contaminated food and water, contaminated food and water. अब कंटेमिनेटेड फूड एंड वाटर का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है दूषित दूषित खाना एवं पानी, दूषित खाना एवं पानी, है ना। तो पूछेगा अगर आपसे कि बताइए जो कॉलेरा है किस प्रकार का डिजीज है, तो ये Bacterial Disease है। कैसे होता है, तो कंटेमिनेटेड फूड एंड वाटर, यानी कि दूषित खाना और पानी, या इसको हम संक्रमित भी बोल सकते हैं ना, संक्रमित खाने या पानी से होता है। और क्या होता है, इसका जो बैक्टीरिया होता है वो आपका होता है विब्रियो, विब्रियो कॉलेरा। क्या होता है, विब्रियो कॉलेरा। तो ये चीज़ आप जानिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये सारी चीज़ें पूछता है आपसे, है ना। तो क्या क्या जानना था हमें कि कॉलेरा में अफेक्टेड ऑर्गन क्या होता है, तो इंटेस्टाइन होता है। सिम्टम क्या होता है, वॉमिटिंग एंड लूज मोशन, यानी उल्टी और दस्त होता है। तीसरा बैक्टीरिया की अगर हम बात करें क्या होता है, तो विब्रियो कॉलेरा होता है। और स्प्रेड बाय यानी कैसे फैलता है की बात करें तो कंटेमिनेटेड फूड एंड वाटर, यानी कि दूषित जल और पानी से होता है। नेक्स्ट डिजीज जो है आपका वो आपका है फूड पॉइजन। क्या है, फूड पॉइजन। और फूड पॉइजन का मतलब क्या होता है, तो फूड पॉइजन का मतलब होता है भोजन विषाक्तता। क्या होता है, भोजन विषाक्तता। अब भोजन विषाक्तता का जो डिजीज़ है ये कैसे होता है भैया, ये आपको जानना ज़रूरी है कि भोजन नाम से ही लग रहा है विष, विषाक्तता का मतलब क्या है, विष, है ना। तो कैसे होता है, तो अगर हम इसके अफेक्टेड ऑर्गन की बात करें, फिर इसमें हम सिम्टम की बात करेंगे, सिम्टम यानी कि लक्षण की बात करेंगे। उसके बाद हम स्प्रेड बाय देखेंगे कि ये कैसे फैलता है, ठीक। उसके बाद हम किसके बारे में देखेंगे, उसके बाद हम इसके बैक्टीरिया के बारे में देखेंगे कि कौन सा बैक्टीरिया है जिसके कारण ये रोग होता है, है ना। तो <clears throat> food poison की अगर बात करें तो अफेक्टेड ऑर्गन इसमें भी क्या होता है, तो इसमें भी होता है आपका इंटेस्टाइन। इसमें भी प्रभावित अंग क्या होता है सर, तो इसमें भी आपका प्रभावित अंग होता है इंटेस्टाइन यानी कि आंत। सिम्टम क्या होता है, लक्षण क्या होता है, तो इसमें देखिए पहला होता है वॉमिटिंग। पहला क्या होता है, वॉमिटिंग या और लिखेंगे और लूज मोशन। वॉमिटिंग और लूज मोशन यानी कि इस डिजीज में क्या होगा, तो वॉमिटिंग यानी उल्टी होगा या फिर लूज मोशन या फिर दस्त होगा। तो उल्टी या दस्त, इसमें क्या था, उल्टी और दस्त। स्प्रेड बाय कैसे फैलता है, तो जाहिर सी बात है सेम चीज, contaminated contaminated food and water, contaminated food and water यानी कि संक्रमित खाना और पानी से। और जो बैक्टीरिया होता है, इसका बैक्टीरिया क्या होता है, तो इसका जो बैक्टीरिया होता है वो आपका होता है स्टेफी, ये होता है स्टेफी लोकोकाई। क्या होता है, Staphy lococci होता है। गलत बोल दिए क्या, सही था हाँ। तो इसका बैक्टीरिया क्या होता है, Staphy lococci होता है, ठीक है। सो होप कि ये चीज़ आपको समझ में आया होगा। अब एक इसका पार्ट होता है जो कि बहुत ज़्यादा चर्चा में है, और वो चर्चा में क्यों है, क्योंकि क्या है कि food poisoning पहले होता था, डॉक्टर क्या बोल रहे हैं कि सर इनको BOTULISM की प्रॉब्लम है। तो BOTULISM क्या होता है ये भी आप जान लीजिए। चलिए इसको इरेज करते हैं और आपको BOTULISM के बारे में भी थोड़ा सा बता देते हैं, फिर वीडियो लेक्चर कहीं पर खत्म करेंगे। देख लेते हैं जो कि आपका क्या है, food poisoning का पार्ट है। तो यहीं पर हम लिखते हैं टाइप्स ऑफ food Poisoning, types of food poisoning, है ना। तो food poisoning का प्रकार क्या होता है सर? तो ये आपका होता है डिजीज जो है ये है आपका BOTULISM. क्या है? BOTULISM है। BOTULISM का प्रभावित अंग या फिर अफेक्टेड ऑर्गन क्या होता है? तो BOTULISM जो आपका रोग है इसका जो प्रभावित अंग होता है ये आपका होता है इंटेस्टाइन, यानी कि आंत। ये भी छोटी आंत के द्वारा ही होता है। सिम्टम यानी कि लक्षण की अगर हम बात करें तो लक्षण क्या होता है सर? तो ब्लड वॉमिटिंग। क्या होता है? ब्लड वॉमिटिंग होता है। ब्लड वॉमिटिंग का मतलब क्या होता है कि खूनी उल्टी, खूनी उल्टी यानी कि उल्टी में खून आना, यानी उल्टी हो और उसमें क्या आ जाए आपके खून हो, है ना। तो आपको कौन सा रोग हो सकता है? BOTULISM हो सकता है। बैक्टीरिया क्या है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए बैक्टीरिया जानना। बैक्टीरिया है आपका क्लोस्ट्रीडियम। बैक्टीरिया क्या है? क्लोस्ट्रीडियम है, है ना। क्या है? क्लोस्ट्रीडियम है, ठीक है। फिर अगर हम बात करें स्प्रेड बाय कैसे फैलता है, देखिए क्या होता है कि बहुत सारे लड़के लड़कियां ऐसे हैं जो कि अपना करियर बनाने के लिए बाहर जाते हैं, यानी कि दिल्ली चले जाते हैं, बाहर कहीं चले जाते हैं। तो क्या होता है वो टिफ़िन लगवा लेते हैं खाना खाने के लिए ना। और जब टिफ़िन लगवाते हैं तो क्या होता है कि पहले के टाइम में सिल्वर फॉयल होता था, टिफ़िन में प्लास्टिक का टिफ़िन होता था, सिल्वर फॉयल होता था और उसके ऊपर गर्म गर्म सब्जी डाल दिया जाता था। तो जो सिल्वर का आपका होता था, सिल्वर फॉयल यानी सिल्वर की पन्नी, वही क्या करता था जब गर्म सब्जी उसमें डाला जाता था उसकी वजह से क्या होता था वो संक्रमित हो जाता था खाना। वो खाना क्या होता था? संक्रमित हो जाता था। इसीलिए कहा जाता है संक्रमित भोजन, भोजन तथा पानी। और और दूसरी चीज़ क्या है आपका? और दूसरी चीज़ आपका कैंड फूड, यानी कि डब्बे वाला भोजन, डब्बे वाला भोजन, डब्बे वाला भोजन, या इसी को हम क्या बोलते हैं? इसी को बोलते हैं कैंड फूड। क्या बोलते हैं? Canned food. तो अगर आपसे पूछे कि BOTULISM किस प्रकार का रोग है, तो ये आपका Bacterial Disease है, यानी कि जीवाणु से होने वाला रोग है। किसका पार्ट है? तो फूड पॉइजन का पार्ट है। अगर ऑप्शन में दे दे कैसा है, यानी कि भोजन विषाक्तता, यानी कि भोजन के विष की वजह से, तो आप क्या बोलेंगे? भोजन विषाक्तता के कारण होता है, क्योंकि फूड पॉइजन को हिंदी में क्या बोलते हैं? भोजन विषाक्तता। फिर लिखेगा क्या ये संक्रमित रोग है? तो जी हाँ, ये वायरल डिजीज भले नहीं है लेकिन ये क्या है? संक्रमित है, है ना, क्योंकि संक्रमित भोजन और पानी से ये चीज़ें हो जा रही हैं। कैसे हो रहा है? तो हम लोग देखते हैं रोड वोड पे क्या रहता है, समोसा वमोसा रखा रहता है, मिठाई रहता है, हम लोग जाते हैं तुरंत लेके उसको खा लेते हैं। क्यों खा लेते हैं? क्योंकि अच्छा लगता है। और होता क्या है, उसमें मिट्टी रहता है, पता नहीं कौन कौन से बैक्टीरिया लगे रहते हैं, और जब उसको हम लोग खाते हैं तो वो जाकर क्या करता है सर, रिएक्शन करता है, जिसकी वजह से समस्याएं हो जाती हैं और हम लोग को वही उल्टी दस्त होना शुरू हो जाता है। बट अच्छा भी तो वही लगता है हम लोग को, थोड़ा सा कंट्रोल करना भी ज़रूरी है। तो ये तो था आपका पूरा Bacterial Disease से रिलेटेड वीडियो। नेक्स्ट वीडियो हम जो आपके लिए बनाने जा रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, वो है आपका वायरल डिजीज। वायरल डिजीज से भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछता है आपके एग्जाम में। तो चलिए अब इस वीडियो लेक्चर को यहीं पर ख़त्म करते हैं, और ट्रिक्स भी आप लोग के लिए वीडियोस में अपलोड कर रहा हूँ शॉर्ट में, तो उसको भी आप जा करके देखते जाएँ, और बाकी शॉर्ट वीडियो को देखें आप लोग, बहुत अच्छे से आपको चीज़ें समझ में आएंगी। तो चलिए आज बस यहीं तक, बाकी की बात अगली मुलाकात में। तब तक के लिए खूब पढ़ें, मस्त रहें, धन्यवाद।